तो वो मंदिर की वीडियो आपने देखी, आपको वो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में मुझे अवश्य बताएँ। और जो भी आपको कमी दिखाई देती है या जो अच्छा है वो बताएँ मुझे। तो स्वा, स्वागत करती हूँ मैं आप सभी का अपने इस कार्यक्रम रामचरितमानस के लंकाकांड पाठ में। तो शुरू करते हैं अब हम आज का पाठ। नारी पाई फिरी जाही, जो तो न बढ़ाइए रारी, नहीं ते सम्मुख समर मही, तात करिए हटी मारी। यदि वे स्त्री पाकर लौट जाएं तब तो झगड़ा ना बढ़ाइए, नहीं तो या फिर नहीं लौटे तो हे तात सम्मुख युद्ध भूमि में उनसे हठपूर्वक मारकाट कीजिए। यह मत जो मानहु प्रभु मोरा, उभय प्रकार सुजसु जग तोरा। सुत सन कै दस कंठ रिसाई, असिमत सट के ही तो ही सिखाई। हे प्रभु, यदि आप मेरी यह सम्मति मानेंगे तो जगत में दोनों प्रकार से ही आपका सुयश होगा। रावण ने गुस्से में भरकर पुत्र से पूछा, अरे मूर्ख, तुझे ऐसी बुद्धि किसने सिखाई? आपको मैं एक चीज़ बता दूं कि यह पाठ मेरा रॉ होता है और मैं इसमें कोई भी एडिट नहीं करती हूँ और इसमें एडिट कुछ किया भी नहीं जा सकता है। जैसा है वैसे ही आता है कि छोटे-छोटे जो लोग वैसे वीडियोस बनाते हैं, वॉइस वीडियोस वगैरह बनाते हैं, तो उसमें कट कट कर छोटे दो दो मिनट के, पाँच पाँच मिनट के बना करके और उसे फिर एडिट कर देते हैं, जोड़ देते हैं। तो ये तो ऐसा है नहीं, मैं सीधे पाठ पढ़ती हूँ और उसमें और उसे डाल देती हूँ, तो यही है। और इसमें कोई एडिटिंग वगैरह नहीं होती, ज़्यादातर ज़्यादा कुछ भी नहीं होता है इसमें, तो इसीलिए ये इतना इंटरेस्टिंग नहीं है सीधे। और भगवान का पाठ है, इसमें कुछ डाल भी नहीं सकते हैं कुछ ऐसी चीज़ें कि भाई हाँ बहुत ज़्यादा मतलब जैसे दूसरे और गाने वाने होते हैं या कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं, वो सब चीज़ें नहीं कर सकते हैं इसमें। तो इसीलिए ये आप लोग देखिए, राम का पाठ है, रामचरितमानस है ये, ज़्यादा से ज़्यादा देखिए और शेयर कीजिए ताकि आ, मैं अपने उद्देश्य में पूर्ण हो सकूं। तो अब के अब आज के पाठ में आते हैं। अब ते अबही ते उर संशय होई, बेनु मूल सुत भयउ गमोई। सुति सुनी पितु गिरा परुष अति घोरा, चला भवन कहीं बचन कठोरा।
अभी से हृदय में संदेह हो रहा है, हे पुत्र, तू तो बाँस की जड़ में घमोई हुआ, तू मेरे वंश के अनुकूल या अनुरूप नहीं हुआ। पिता की अत्यंत घोर और कठोर वाणी सुनकर प्रहस्त ये कड़े वचन कहता हुआ घर को चला गया। हित मत तोहि न लागत कैसे, काल विवश कहूँ भेषज जैसे। संध्या समय जानी दस सीसा, भवन चले निरखत भुज बीसा। हित की सलाह आपको कैसी नहीं लगती, आप पर कैसे असर नहीं करती, जैसे मृत्यु के वश हुए रोगी को दवा नहीं लगती। संध्या का समय जानकर रावण अपनी बीसों भुजाओं को देखता हुआ महल को चला। लंका शिखर ऊपर आगारा चित अति विचित्र तह होई अखारा। बैठ जाई ते मंदिर रावण लाग किन्नर गुण गन गावन। लंका की चोटी पर एक अत्यंत विचित्र महल था, जहाँ वहाँ नाच गाना का अखाड़ा जमता था। रावण उस महल में जाकर बैठ गया, किन्नर उसके गुण समूहों को गाने लगे। बाजे ताल पखाउज वीणा, नृत्य करही अक्षरा प्रवीणा। ताल पखावज मतलब ताल, करताल और मृदंग और वीणा बज रहे हैं। नृत्य में प्रवीण अप्सराएँ नाच रही हैं। सुना सीर सत सरिस सो संतत करई विलास, परम प्रबल रिब शीस पर तदपि सोचना त्रास। वह निरंतर सैकड़ों इंद्रों के समान भोग विलास करना रह, करता रहता है। यद्यपि श्री राम जी सरी का अत्यंत प्रबल शत्रु सिर पर है, फिर भी उसको ना तो चिंता है और ना ही डर है। यहाँ सुबेल शैल रघुवीरा, उतर सेन सहित अति भीरा। शिखर एक उतंक अति देखी, परम रम्य सब शुभ्र विशेषी। यहाँ श्री रघुवीर सुबेल पर्वत पर सेना की बड़ी भीड़ के साथ उतरे। पर्वत का एक बहुत ऊँचा परम रमणीय समतल और विशेष रूप से उज्जवल शिखर देखकर। तह तरु तह तरु किसलय सुमन सुहाए, लक्ष्मण रचि निज हाथ डसाए। ता पर रुचिर मृदुन मृग छाला, तेहि आसन आशीष कृपाला। वहाँ लक्ष्मण जी ने वृक्षों के कोमल पत्ते और सुंदर फूल अपने हाथों से सजाकर बिछा रख दिए।
उसमें सुंदर और कोमल मृगशाला बिछा दी। उसी आसन पर कृपालु श्री राम जी विराजमान थे। प्रभु कृत शीस कपीस उछंगा, बाम दहिन दिशि चाप निशंगा। दू कर कमल सुधारत वाना, कह लंकेश मंत्र लगी काना। प्रभु श्री राम जी वानरराज सुग्रीव जी की गोद में अपना सिर रखे हैं। उनकी बाईं ओर धनुष तथा दाहिनी ओर तरकश रखा है। वे अपने दो, दोनों कर कमलों से बाण सुधार रहे हैं। विभीषण जी कानों से लगकर सलाह कर रहे हैं। बड़भागी अंगद हनुमाना, चरण कमल चापत विधि नाना। प्रभु पाछे लक्ष्मण विरासन, कटि निसंग कर बान सरासन। परम भाग्यशाली अंगद और हनुमान अनेकों प्रकार से प्रभु के चरण कमलों को दबा रहे हैं। लक्ष्मण जी कमर में तरकस कसे और हाथों में धनुष बाण लिए वीरासन से प्रभु के पीछे सुशोभित हैं। यही विधि कृपा रूप गुण धाम राम आसीन, धन्य ते नर यही ध्यान जे रहित सदा लैलीन। इस प्रकार कृपा रूप सौंदर्य और गुणों के धाम श्री राम जी विराजमान हैं। वे मनुष्य धन्य हैं जो सदा इस ध्यान में लौ लगाए रहते हैं। पूरब पूरब दिशा बिलो की प्रभु देखा उदित मयंक, कहत सबही देखौ शशि ही मृगपति सरिस असंक। पूर्व दिशा की ओर देखकर प्रभु श्री राम जी ने चंद्रमा को उदय होते हुए देखा। तब वे सबसे कहने लगे, चंद्रमा को तो देखो कैसा सिंह के समान निडर है। पूरब दिशि गिर गिरि गुहा निवासी, परम प्रताप तेज बल राशि। मत नाग तम कुंभ विदारी, शशि केसरी गगन बनचारी। पूर्व दिशा रूपी पर्वत की गुफा में रहने वाला अत्यंत प्रताप, तेज और बल की राशि यह चंद्रमा रूपी सिंह अंधकार रूपी मतवाले हाथी के मस्तक को विदीर्ण करके आकाश रूपी वन में निर्भय विचर रहा है। बिथुरे नव मुक्ता हल तारा, निशि सुंदरी केर सिंगारा। कह प्रभु शशि महु में चकताई, कह हूँ कहा निज निज मति भाई। आकाश में बिखरे हुए तारे मोतियों के समान हैं, जो रात्रि रूपी सुंदर स्त्री के श्रृंगार है। प्रभु ने कहा, भाइयों, चंद्रमा में जो कालापन है वह क्या है? अपनी अपनी बुद्धि के अनुसार कहो।
कह सुग्रीव सुनऊ रघुराई, शशि मऊ प्रगट भूमि के छाई। मारे राहु शशि ही कह कोई, उर मह परि श्यामता सोई। सुग्रीव ने कहा, हे रघुनाथ जी सुनिए, चंद्रमा में पृथ्वी की छाया दिखाई दे रही है। किसी ने कहा चंद्रमा को राहु ने मारा था, वही चोट का काला दाग हृदय पर पड़ा हुआ है। को के को कह जब विधि रति मुख कीना, सार भाग शशि कर हरि लीना। छिद्र सो प्रगट इंदु और माही, तेही मग देखिए नव परिछाही। कोई कहता है, जब ब्रह्मा ने कामदेव की स्त्री रति का मुख बनाया, तब उसने चंद्रमा को, चंद्रमा का सार भाग निकाल लिया, उस जिससे रति का मुख तो परम सुंदर बन गया, परंतु चंद्रमा के इंद्र हृदय में छेद हो गया। यही छेद चंद्रमा के हृदय में वर्तमान है, जिसकी राह से आकाश की काली छाया उसमें दिखाई पड़ती रहती है। <coughs> प्रभु कह गरल बंधु शशि केरा, अति प्रिय निज और दीन बसेरा। विष संजुत कर निकर बसारी, जारत विरवंत नर नारी। प्रभु श्री राम जी ने कहा, विश्व चंद्रमा का बहुत प्यारा भाई है, इसी से उसने विष को अपने हृदय में स्थान दे रखा है। विषयुक्त अपने किरण समूह को फैलाकर वह वियोगी नर नारियों को जलाता रहता है। <coughs> कह हनुमंत सुनहु प्रभु शशि तुम्हारे प्रिय दास, तब मूर्ति विदु उर बसती सोई श्यामता आभास। हनुमान जी ने कहा, हे प्रभु सुनिए, चंद्रमा आपका प्रिय दास है। आपकी सुंदर श्याम मूर्ति चंद्रमा के हृदय में बसती है, वही श्यामता की झलक चंद्रमा में है। तो अभी नव प्रायण का ये छठा विश्राम खत्म होता है और सातवां शुरू होता है। तो शुरू करते हैं सातवां विश्राम। पवन तनय के वचन सुनी बिहसे राम सुजान, दक्षिण दिशि अवलोकी प्रभु बोले कृपा निधान। पवन पुत्र हनुमान जी के वचन सुनकर सुजान श्री राम जी हंसे, फिर दक्षिण की ओर देखकर कृपा निधान प्रभु बोले, देख देखो विभीषण दक्षिणी आशा, घन घमंड दामिनी विलासा। मधुर मधुर गरजे गरजई घन गोरा, होई दुष्ट जन बल कठोरा।
हे विभीषण, दक्षिण दिशा की ओर देखो, बादल जैसा कैसा घुमड़ रहा है और बिजली चमक रही है। भयानक बादल मीठे मीठे स्वर से गरज रहा है, कहीं कठोर ओलों की वर्षा न हो। तो आज का पार्ट मैं यहीं पर पूर्ण करती हूँ, कल फिर मिलेंगे। तब तक आप मेरा चैनल अवश्य सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें और शेयर करें। और पाठ सुनते, आप जब पाठ सुनते हैं तो सबसे पहले लाइक कर लीजिए और अपने परिवार में मित्रगणों को भी सब्सक्राइब और शेयर करने के लिए अवश्य कहें कि ताकि वही मैं आपको रिपीट नहीं करना चाहती थी, बट सब्सक्राइबर्स आप जुड़ें और सब्सक्राइब कर सब्सक्राइबर के रूप में जुड़ें आप लोग, और ताकि मैं ये जो उद्देश्य है मेरा, मैं उसे पूर्ण कर पाऊँ। तो कल फिर मिलते हैं एक नए पाठ में, एक नई उमंग, एक नई तरंग के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार।